दोस्तो नमस्कार दोस्तो आप सभी लोगों का आपके अपने यूटूब चैनल किसान संब्रद्धी जीवन में हार्दीग बंदन और अभिनंदन हैं मेरे दोस्तो आज हम यह महराष्ट की शंतो की पावंधरा में आये हुए हैं और यह बहुत ही पावंधरती है और अम्रावती के अंतरगत कौन सी तहसील कि अंदर के थे मुझे हुए हैं और उन्हों 시간이 आहिए। हम को आके खुसी हो रही है Kollegin कि अपर आज हमारा यहां जो है हमारे ग३रह से अमरा वती जिला और हुमों केहां हम को यहां इन्वाइट किया था एक्छिली में देखने के लिए हम अपना जमीन देखने के लिए बुलाया था उन्होंने कि हमको जो है महोगनी का प्लांडेशन करना है जैसा कि आप देख रहें पूरा संत्रा का बगीचा बहुत बढ़ीजा हुआ है और आके यहां देखके मेरो कितनी ज़्यादा खुसी हो रही है कि यहां महाराष्ट के हमारे जो किसान भाई है वो बहुत अच्छे तरीके से खेती करके और खेती में बहुत बढ़िया पैदावार ले रहे हैं मैं महाराष्ट से किसान भायों से यह चीज मैं सीख रहा हूँ, यहां की लोग परमपरगत खेती के साथ कामर्सियल खेती करते हैं, कुछ-कुछ जमीन में कामर्सियल खेती करके बहुत बड़िया पैदावार लेते हैं, जैसे कि देख रहे हैं, दोस्तों कि यह संत्रे का सब जगे में देख रहा हूँ कि संत्रे का बगीच है, और लोग अच्छे तरीके से संत्रे की खेती बहुत बैज्ञानिक बिदी से करते हैं, और बहुत अच्छे तरीके से लाव ले रहे हैं, मैंने यहां के बहुत सारे किसान भाईयों से भी यहां बात किया, जो है, तो ने बताया कि हम एक इकड़ की जमीन से रेट अगर अच्छा रहता है तो आठ लाग दस लाग रुपए तक की पैदावार ले लेते हैं लेकिन मिनिमम दो धाई लाग रुपए से कम होता ही नहीं कितना भी रेट अगर कम रहे तो दो लाग धाई लाग तीन लाग की पैदाव तो आई जाती है तो मेरे मित्रो मैं आप लोगों की बूलना चाहूंगा सभी इस यह मैं संत्रिक जो बागीचा में खड़ा हूं तो महाराष्टक के किसान भाईयों का ये बागीचा देखते हुए मेरों को इनसे अनुभव मिल रहा है कि आप लोग भी अन्न जिला के जैस अपनी खेती के साथ साथ जो है कुछ बेवसाई खेती करके खेती को लाप का धंदा बना सकते हैं और ज्यादा नहीं मैं तो ये बोल रहा हूं कि आप अपनी खेत में अगर आप बेवसाई खेती नहीं करना चाहते हैं कोई बागवानी नहीं करना चाहते हैं तो आपकी जो महोगने की खेती हो गई, तो महोगने की खेती करके भी आप लाको लाको नहीं बलकि करोड़ों का पुतपादल ले सकते हैं, अभी जैसा कि मैं यहां आया हूँ तो मैं देख रहा हूँ कि मैं सारे बहुत सारे किसानों को मैंने जानकारी दिया, तो वो सब लगाने के लिए त आप अगर मेरा ये वीडियो अगर आप देख रहे हैं किसान सिम्रिदी जीवन चैनल के माध्यम से तो मैं आप लोगों को भी बोलना चाहूंगा कि आप लोग भी आप अपने जमीन के कुछ हिस्से में जरूर बागवानी करें नीवू की आप बागवानी कर सकते हैं अपने अपन्राइगह बागवानी कर सकते हैं तो इपनी परमपरगत खेती के साथ ये वियवसाई खेती करके लाखो लाखो नहीं बलकि आप करोडों का पुत पादन आप लेगे और खेती को आजनी खेती से योड़कर और अपनी आर्थे किस्कित को आप मजबूद बना सकते हैं बहुत बेनिफित आप ले सकते हैं किसान भाईयो अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो अगर जी हमने आपको जो लाप्रत जानकारी कुछ दिया हो और इस शंत्रे के बगीजन से अगर आपको हमको कुछ सीखने को मिल रहा हो तो आपके अपने चैनल किसान समर्दी जीवन को अगर अभी तक आपने सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्क्राइब कर लिजिए बिल आइकन को प्रेस कर लिजिए और वीडियो गर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए और अन किसानों तक जरूर सेर करिए जिससे अन किसान भी हमारे महाराश्टत के किसान भाई जो अच्छा काम कर रहे हैं उनके लिए रोल माडल बन सके और उनको देखके वो भी अपने खेती में बागवानी शुरू करके और खेती को लाप का दंदा बनाके बहुत बढ़िया पैदावार ले सके तो किसान भाईयो आप सभी लोगों से में इजाज़ता चाहता हो जै जबान, जै किसान, जै हिंदुस्तान